देवानन्द कर आज जीवित होते तो सव साल के हो चुके होते आज उनकी इस मृतियों के बहुर बड़े गुल दस्ते से हम कुछ फूल लेकर आए हैं दोस्तों देवानन्द अपने दोर के जाने माने हीरो मिरमाता निदेशक, फिल्म का स्क्रिप्ट राइटर और एक जुझारू इंसान भी थे साल पहले मुझे तुम से प्यार था आज भी है और कल भी रहेगा एक जमाना था जब देश में इमरजैंसी लगी तो देवानन्द ततकालीन प्रधान मत्री श्रीमती इंदेरा गांधी से जाकर भड़ गया थे दरसल जब इमरजैंसी लगी और देवानन्द पर भी पेहन लगाने की तैयारी थी तब उनको एक प्रस्ताओ दिया गया था कि वे दूर दर शंग पर आएं और इंदीरा गांधी के पुत्र संजे गांधी की नीतियों का गुनगान करें ये प्रस्ताओ बहुत से फिल्म वालों को दिया गया था लेकिं देवानन्द खुद्दार आदमी थे उन्होंने साफ मना कर दिया इसका नतीज़ ये हुआ कि देवानन्द की फिल्में पैन कर दी गई दरसल आपादकाल की बंदिशों का देवानन्द नहीं नहीं बहुत से फिल्म मिर्माता निर्देशकों और कलाकारों ने विरोध किया था देवानन्द ने रेलिया निकाली और बाकाइदा आपादकाल यानि अमर्जेंसी का विरोध दर्ज कराया था देवानंद रेलियों में तहारते थे कि अगर इंदीरा गांधी में तम है तो वो उनको जेल भेज कर दिखाएं लेकिन इंदीरा गांधी उनको जेल तो नहीं भेज सकी उनकी फिल्मों पर पतिबंध जरूर लगा दिया गया देवानंद की फिल्मों को टेलिविजन पर चलने से रोक दिया गया उस समाने में टेलिविजन बहुत ही लोक प्रियमाध्यम था और लोक बड़े चाओ से टेलिविजन देखा करते थे इतना ही नहीं आल इंडिया रेडियो पर देवानंद के गाने बजने भी बंद हो गए देवानंद का नाम तक लेना पतिबंधित कर दिया गया उसके बाद जब 1977 में जनता पार्टी बंगए और देश के तमाम राजनेता इंदीरा गांधी के विरोध में लाम बंद हो गए तो देवानंद साड़कों पर उतर आये और उन्होंने इंदीरा गांधी के खिलाफ चुनाव प्रचार किया लेकिन जनता पार्टी के आपसी फूट ने देवानंद को इतना निराश किया कि उन्होंने खुद ही किनारा कर लिया 1980 में देवानंद ने एक नई पार्टी बना ली इस पार्टी का नाम रखा गया नेशनल पार्टी आफ इंडिया लेकिन इस पार्टी को राजनेताओं का समर्थन शून्य के बराबर था लिहाजा ये पार्टी मुंबई और महरास्ट से बाहर बढ़ ही नहीं पाई और देवानंद के राजनीतिक सपने चूर चूर हो गए लेकिन ये वरितांत बताता है कि देवानंद किस तरह अपने मूल्यों के लिए खुद्दार और अपनी बातों पर कायम रहने वाले दमदार अभिनेता थे दोस्तों चार सितंबर 1979 को मुंबई के ताज होटर में एक प्रेस कांफेंस लखी गई थी इस पारिटी के समर्थन में वी शांता राम, राम बोगरा, हेमा माले नी, रामानंद, सागर, आत्मा राम, संजीव कुमार, शत्रगंस, दिना जैसे कलाकार देवानंद के समर्थन में आगे आए थे अटल बिहारी पाचपेई जी देवानंद जी को बहुत मानते थे उनकी सरकार की सिफारिश पर देवानंद को दो हजार दो में दादा साहब फाल के पूसकार से सम्मानित किया गया देवानंद ने अपनी जिन्दगी के 65 साल सिनेमा को समर्पित किये और 110 फिल्मों में काम किया इनमें 92 फिल्मों में वे खुद निर्माता निदेशक और अभी नेता थे या सिर्फ अभी नेता थे हाला कि तस्वीर का एक पहलो और भी है फिल्म गाइट को विदेशी फिल्म समारो के लिए क्लियरेंस नहीं मिल रही थी लेकिन इन्दीरा गांधी ने देवानंद की 1966 में मदद की थी और गाइट फिल्म को क्लियरेंस मिल गई थी लेकिन देवानंद अपनी बातों पर अड़े रहने वाले इनसान थे उनको आपात काल पसंद नहीं था लहाजा इन्दीरा गांधी से उनका विरोध वेक्टिकत नहीं था बलकि नीटियों को लेकर था देवानंद की पार्टी के फ्लॉप हो जाने का एक कारण ये भी था कि फिल्म निर्माता चू की बिजनस व्यवसाय से तालुक रखते थे और उनके बीच ये अफवा फैल गई की अगर फिल्म उद्योग ने इन्दीरा गांधी के खिलाब कोई कदम उठाया तो भारी नुकसान उठाना पड़ेगा लहाजा एक एक करके ज़्यादतर निर्माता कन्नी काटने लगे और देवानंद तनहा रह गए दोस्तों देवानंद के काले कोट का किस्सा तो सभी जानते हैं कि उनके काले कोट पर लोग इतने दिवाने थे खास कर महिलाएं लड़किया लिहाजा कोट ने इस पर बेन लगाया था टेक्सी ड्राइवर जो 1954 में बनी थी उस फिल्म को देखने सारे टेक्सी वाले थेटर के बाहर अपनी टेक्सियां खड़े करके जमा हो गए थे लिहाजा उस दिन मुंबई की सडकें फिरान हो गई थी और लोगों को एक भी टेक्सी नहीं मिली थी देवानेंद को शत्षत्नमन